हालो फ्रेंड्स प्रभा की फुलवारी में आपका स्वागत है और आज जो हम पौधा देख रहे हैं ये जाड़े का सबसे कॉमन प्लांट है घर में मिलने वाला पौधा है और इसे गेंदा या मेरी गोल्ड कहते हैं देखिए इसे हजारा भी कहते हैं देखिए कैसे फूलों से भरा हुआ है लगता है जितनी पतियां है उससे ज्यादे फूल है और यह एक इजी टू ग्रो प्लांट है इसको बीद से आसानी से उगा सकते हैं इसके सीड मिट्टी में डालिए और यह असानी से इसके पौधे उगते हैं मिट्टी या सैंड दोनों में उगते हैं और इसे कटिंग से भी बहुत अच्छे से चलता है इसके तीन या चार इंच के पौधे टिप के लीजिए और उसे काट के एक इंच आप सैंड में भी लगा सकते हैं या मिट्टी में भी लगा सकते हैं और 15 से 20 दिन होते होते उसमें जड निकल जाती है इसे फूलों का राजा भी करते हैं ये जाडे का सबसे सुन्दर पोधा है और देखिए किस तरफ भरा हुआ है दोस्तो इसे पूरे दिन का धूप चाहिए जहां आपके गार्डेन में सबसे अच्छा धूप लंबे समय तक आता हो वहां आप इसे लगाईए और बहुत अच्छा फ्लावरिंग देगा कम धूप में अगर इसे आप लगाएंगे तो इसमें पत्ते ज्यादा होंगे और फ्लावरिंग नहीं होगी फ्लावर कम आएंगे मिट्टी की बात करें तो मिट्टी इसको एक हिस्सा गार्डेन स्वाइल एक हिस्सा सैंड और एक हिस्सा कमपोस्ट लें कमपोस्ट कम भी लेंगे तो चलेगा इसमें बहुत ज्यादा फर्टिलाइजर की जरूरत नहीं है और अगर ज्यादा इसमें फर्टिलाइजर देंगे तो इसमें फूल कम और पत्ते ज्यादा होने लगेंगे पानी का रिक्वार्मेंट भी इसको चेक करके दें बहुत गीली मिटी नहीं रखें हाँ एक दीन गैप करके दूसरे दीन आप पानी दें बहुत ज्यादा पानी देने से इसमें मीली बग का अटैक होने लगता है कीड़े का अटैक होने लगता है इसलिए पौधा पुराने होने पर इसमें उपर से भी रूट कभी कभी निकल जाता है जिसको आप आसानी से वहां से अलग करके ग्रो कर सकते हैं यह एक मच्छड को भगाने वाला पौधा है इसकी पत्तियों में ऐसमेल होता है जिससे मच्छड दूर जाते हैं और एक पौलिनेटर की तरह भी यह यूज होता है जैसे अगर आप साग सबजी अपने गार्डन में लगाते हैं तो आप गेंदे का पौधा उसके आसपास जरूर लगाएं यह इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करता है और आपके पौधों में पौलिनेशन असानी से हो जाता है आपके सबजी अच्छी फलेगी इसलिए गेंदे का पौधा आप आसपास जरूर लगाएं अगर सबजी उगा रहे हैं तो जरूर लगाएं यह जाड़े का सबसे लंबा चलने वाला पौधा है इसे एक बार अपने गाड़ेन में लगा दें और यह गर्मी तक चलता हैं और इसे नए नए पौधे तयार करते जाएं छोटे छोटे इसको फिर से लगाते जाएं तो ये सालों भर आपके गार्डिन में रह सकता है और गर्मी में भी ये अच्छा चल जाता है ये थी गेंदा की बाते जीकिये कितना खुबसूरत है और मिलते हैं दोस्तों अगले प्लांट के साथ मेरे वीडियो को आप लाइक करें सेयर करें और सबस्क्राइब तो करें बाई फ्रेंड्स